नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। कैसे हैं सभी? एक बहुत बड़ी खुशखबरी जो आप सभी के लिए एकदम प्रतीक्षित है, ESIC की तरफ से 17,710 वैकेंसी और इसमें से 12,000 से ज़्यादा वैकेंसी डायरेक्ट रिक्रूटमेंट है, जिसमें से आपके लिए बहुत ही बेहतरीन पद एक एमटीएस और दूसरा यूडीसी, जिसे आप क्लर्क बोल सकते हो या फिर आप कैशियर के समकक्ष से समझ सकते हो। बहुत ही बेहतरीन वैकेंसी आपके तरफ आ रही है। ये लगभग हर साल या दूसरे साल वैकेंसी आती है। इस बार भी काफी ज्यादा संख्या में वैकेंसी आई है। और अगर हम इसमें देखें तो सबसे बड़ा जो प्रश्न है आपका कि कौन भर सकता है फॉर्म, इसकी एलिजिबिलिटी क्या है। लगातार बच्चे हमसे पूछते रहे हैं कि सर इस पे एक सेशन अलग से बना दीजिए ताकि यहाँ पे जानकारी हो जाए, तो उससे संबंधित ये जानकारी आपके लिए मैं लेके आया हूँ। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि हमारे उन सारे बच्चों के लिए जो हमसे कहीं ना कहीं बहुत अच्छी तरीके से जुड़े हैं, बहुत ज्यादा बच्चे हम पे ट्रस्ट करते हैं, उनके लिए प्रथम 100 बच्चों के लिए एक ऑफर रखा गया था मात्र एक सौ निन्यानवे रुपए में। ESIC का एमटीएस और यूडीसी दोनों ही बैच आपका मात्र एक सौ निन्यानवे में था, ये लगभग निःशुल्क था। इसमें 100 बच्चे का था और मोर देन 90 प्लस सीटें इसमें भर गई हैं, नाम मात्र 8 से 10 सीटें बची हुई हैं। तो आप में से जिनको भी लेना है जल्दी करिए ताकि ये आपका कहीं ना कहीं ऑफर में आप इसको एक मिनिमम प्राइस में इस बैच को कर पाओ। उसके बाद इसकी प्राइस कम से कम 699 हो जाएगी। हालांकि सबसे बड़ी बात है कि जो मैं आपको सेशन यहाँ पे बताने आया हूं उसको बहुत ध्यान से सुनते हैं, और अगर आप चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, क्योंकि ESIC की जो वैकेंसी है, कर्मचारी राज्य बीमा निगम की तरफ से वैकेंसी जो आ रही है, इनकी तैयारी बहुत विधिवत तरीके से Pariksha Plus इस बार करवा रहा है। 17,710 पद है, जिनमें से एमटीएस, यूडीसी, एसएसओ का एसएसओ यूपीएससी करवाएगा, इसे अभी हम होल्ड करेंगे। एमटीएस यूडीसी का बैच अभी से आपका लॉन्च हो गया है। एसएससी को जैसा होगा वैसा हम आपको इन्फॉर्म भी करेंगे। और इसमें अगर टोटल देख लिया जाए तो 10,000 वैकेंसीज लगभग इसमें है, जिसमें से ये वाली वैकेंसी लगभग 75%, फिर भी मिला लिया जाए तो 8,000 वैकेंसी आपके पास डायरेक्ट है। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि कौन फॉर्म भर सकता है। ये है एमटीएस की डिटेल, 3341 पद इसमें आप देख सकते हो कौन कौन है और कौन यूडीसी का भर सकता है। एक एक चीज हम लोग देखेंगे, लेकिन आपको मैं बता दूं कि इसे करने के लिए आपके पास एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए। तो इसकी एलिजिबिलिटी जो पिछली बार फॉर्म आया था उसके आधार पर मैं थोड़ा सा डिस्कस करूंगा। यहां पे पिछली बार एक स्टेनो का भी पता आया था, अभी तक इन्होंने स्टेनो का जिक्र नहीं किया है, तो अभी हम स्टेनो पे चर्चा नहीं करेंगे। हालांकि स्टेनो के भी पद आएंगे, उसके बारे में आपको सूचना मिलेगी, बट यूडीसी और एमटीएस के बारे में करेंगे। और यूटीसी एमडीएस में जब आपको पूछ, जानना होता है कि कौन फॉर्म भर सकता है, तो सबसे पहले आप दो चीजें देखते हो कि आप उस एज ग्रुप में हो कि नहीं, और आपके पास जो क्वालिफिकेशन है वो है कि नहीं। तो जो एमटीएस है, एमटीएस के लिए केवल और केवल आप 10वीं पास होना चाहिए। अगर आप 10वीं पास हो तो आप एमटीएस के लिए अप्लाई कर सकते हो, और अगर आप ग्रेजुएशन भी कर रखे हो तो आप एमटीएस के लिए तो कर ही सकते हो, साथ में आप यूडीसी के लिए भी कर सकते हो। और यही नहीं, इस बार जितने पद आ रहे हैं लगभग सबके लिए ग्रेजुएशन के तर्ज पे आप आवेदन कर सकते हो, बट मैं यूडीसी और एमटीएस की बता रहा हूं। तो अगर आप ग्रेजुएशन हो तो दोनों, और केवल टेंथ हो तो आप क्या कर सकते हो, आप केवल एमटीएस कर सकते हो। हालांकि यूडीसी वाले में इन्होंने बोला है working knowledge of computer including use of office suites and databases, लेकिन इसके लिए किसी सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं है, आपके पास आपकी डिग्री होनी चाहिए। यदि आप एग्जाम का जो आप बोल सकते हो फॉर्म की लास्ट डेट है उससे पहले पहले आपके हाथ में रिजल्ट आ गया है, आपके पास डिग्री आई है, डजेंट मैटर, आई है या नहीं आई है कोई दिक्कत नहीं, आपका उसका प्रोविजनल भी लग जाएगा। मार्कशीट जो होती है आपका पेपर हो जाने के बाद जो मार्कशीट है उस मार्कशीट की जो डेट होती है फॉर्म के लास्ट डेट के पहले पहले की होनी चाहिए। फॉर्म अभी आया नहीं है, जब भी फॉर्म आएगा आपका उसके आधार पे होगा, और जितने भी यहाँ पे क्रूशियल डेट हैं, जो CUTOFF डेट है, सब फॉर्म के लास्ट डेट पे होगा। लगभग एक महीने का समय मिलता है। नवंबर के सेकंड थर्ड वीक में प्रस्तावित है कि आपकी ये वैकेंसी आ जाएगी, मतलब कि दिसंबर के सेकंड या थर्ड वीक तक आपका ये सारी चीजें पूरी होनी चाहिए। तो एजुकेशन QUALIFICATION का क्रूशियल डेट फॉर्म की लास्ट डेट है, ये बात ध्यान दीजिएगा। आगे आते हैं इसके बाद एज लिमिट। तो अगर आप 18 से 27 साल के बीच में हो, ये उनके लिए है, ये उनके लिए है जो किसी भी प्रकार, किसी भी प्रकार के आरक्षण का, किसी भी प्रकार के कैटेगरी का लाभ नहीं ले रहे हैं, जनरल कैटेगरी में है, और वो 18 से 27 साल क्या होता है इनका एज होता है। वहीं पे अगर हम ओबीसी की बात करें, अगर ओबीसी की बात करें किसमें, ये यूडीसी की बात कर रहा हूं, यूडीसी के लिए है ना। अगर मैं यूडीसी की बात करूंगा तो यूडीसी के लिए जो जनरल होते हैं, जनरल के लिए मैक्सिमम 27, मिनिमम 18। ऐसे ही अगर हम ओबीसी की बात करेंगे तो ओबीसी में प्लस तीन साल और मतलब कि 30 साल तक, और अगर हम एससी और एसटी की बात करेंगे तो इसमें 5 साल और मतलब कि कितना, 27 और 5 32 साल तक भर सकते हैं। वहीं पे अगर हम एमटीएस की बात करें, किसकी, अगर हम एमटीएस की बात करेंगे तो एमटीएस में जो जनरल है वो 18 से 25, यहाँ पे 18 मिनिमम और मैक्सिमम दोनों दिया हुआ है, तो मैक्सिमम आपका 25 मिनिमम 18 होता ही है, प्लस 3 आपका ओबीसी मतलब कि 28, और एससी एसटी में प्लस 5 मतलब कि आपका 30। ये क्या कर सकते हैं, आवेदन कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त जो पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है, मतलब कि जो फिजिकली हैंडीकैप कैंडिडेट है, उनको 10 साल तक का छूट मिलता है। जो कैटेगरी वही है, जैसे कि अगर ओबीसी में हो तो 10 पीडब्ल्यूडी का और 3 ओबीसी का टोटल 13। अगर आप एससी एसटी में हो तो 10 आपका पीडब्ल्यूडी का और 5 आपको एससी एसटी का 15, यानी कि टोटल आपको इतना लाभ मिल सकता है। ये अप टू आपके 56 साल तक मिल सकता है, इस बात को ध्यान दीजिएगा। मतलब इसमें जो मैक्सिमम एज लिमिट मिली है वो 56 तक मिली है। यही नहीं, अगर आप ESIC या गवर्नमेंट ESIC में कोई एम्प्लॉय हो या कहीं भी आप किसी सरकार के अंतर्गत कार्य कर रहे हो और 3 साल से ज्यादा आपने क्या किया है, कार्य कर लिया है, तो आप अनरिजर्व्ड के लिए 40, ओबीसी के लिए 43 और एससी एसटी के लिए 45 साल है। लेकिन इन दोनों कोई ऐसा व्यक्ति है जो पीडब्ल्यू कैंडिडेट भी है और ESIC में कार्य कर चुका है या कर रहा है, या फिर किसी सरकार, किसी कोई सरकारी नौकरी कर रहा है या कर चुका है, तो उसमें अगर देखा जाएगा कर रहा है कर चुका में नहीं होगा, उसमें क्या होगा कि जिसमें जो अधिकतम लाभ होगा वो आपको दिया जाएगा, चाहे आपका ये चाहे आपका ये, जो आपका मैक्सिमम लाभ होगा वो आपको मिलेगा, केवल एक लाभ मिलेगा। बाकी अदर कैटेगरीज पर्संस के लिए कोई अगर गवर्नमेंट का रूल होता है तो उसके अकॉर्डिंग रिलैक्सेशन मिलेगा। तो ये रहा एज लिमिट, और सारे ही एज लिमिट जो होगा क्रूशियल डेट होगा। क्रूशियल डेट कौन सा होगा? फॉर्म के भरने की लास्ट डेट। फॉर्म के भरने की लास्ट डेट के पहले पहले अगर आप एलिजिबल हो तो आप फॉर्म को क्या कर सकते हो, आवेदन कर सकते हो। नेशनैलिटी क्या होनी चाहिए? इंडियन होनी चाहिए। बाकी नेपाल, भूटान, रिफ्यूजी ये सारी चीजें लिखते हैं। मुझे नहीं लगता है कि कोई केन्या, युगांडा और यूनाइटेड रिपब्लिक ऑफ टंजानिया यहाँ से आपका आता होगा, फॉर्म भरता होगा। इवन भूटान, नेपाल से भी बहुत ही शायद इक्का दुक्का कभी हो जाते हो तो कोई आता नहीं होगा। तो जनरली आपको बस फोकस करना है कि आप क्या हो, ये सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए, ये नेशनैलिटी है। उसके बाद अब सबसे बड़ी बात है कि आपको इस फॉर्म भरने के लिए चाहिए रुपए। तो फॉर्म तब भर पाओगे जब आपके पास रुपए होंगे। तो अगर आप जनरल कैटेगरी के हो और आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के हो या फिर आप ओबीसी कैटेगरी के हो तो आपके पास न्यूनतम पांच सौ रुपए होने चाहिए इसके आवेदन करने का। अगर आप एससी एसटी कैंडिडेट हो या फिर आप पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो या फिर कोई डिपार्टमेंटल कैंडिडेट हो या फिर कोई या आप महिला हो या फिर एक्स सर्विसमैन हो तो आपके लिए केवल ढाई सौ रुपए लगेगा। लेकिन सरकार कहती है कि बेटा ये ढाई सौ रुपए आप जमा तो कर दोगे, लेकिन आप अगर अटेंडेंस आपकी प्रेजेंट रही, अगर आप पेपर दे दिए तो वो ढाई सौ भी आपका रिफंड कर दिया जाएगा। और इसमें जो अमाउंट डिडक्ट होगा वो केवल बैंकिंग चार्ज डिडक्ट होगा, बीस पच्चीस रुपए जो भी डिडक्ट होगा, बाकी आपको क्या हो जाएगा, वो आपका रिफंडेड हो जाएगा। तो कहने का मतलब एससी एसटी पीडब्ल्यूडी जो फीमेल कैंडिडेट है इनके लिए फीस लगभग 20 से 25 रुपए केवल होगी, यानी जो बैंकिंग चार्ज है। और जो जनरल ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैंडिडेट है उनके लिए क्या हो, जनरल में मेल फीमेल सारी कैटेगरीज में केवल जनरल के मेल में क्या हो जाएगा, पांच सौ रुपए आपको देना पड़ेगा और ये नॉन रिफंडेबल है, ये आपका ESIC में जाएगा। क्लियर हो गई बात। उसके बाद इसमें सबसे बड़ी बात है कि एक बहुत बड़ा प्रश्न आता है कि क्या हम मल्टीपल पोस्ट पे, क्योंकि इसमें आपका एमटीएस का आ रहा है, इसमें आपका यूडीसी का आ रहा है, इसमें एसएसओ का आ रहा है, जिसका आप डायरेक्ट रिक्रूटमेंट में भर सकते हो, तीन पद है। क्वेश्चन आता है कि क्या सर मैं एमटीएस और यूडीसी और जो एसएसओ तीनों के लिए अप्लाई कर सकता हूं? आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हो। फिर क्वेश्चन आता है क्या सर मैं तीनों फॉर्म अलग-अलग रीजन से, क्योंकि ये जोनल फॉर्म होता है, आपके अलग-अलग राज्य के अनुसार होता है, तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आता है कि मैं एमटीएस गुजरात से भरूं, मैं एलडीसी उत्तर प्रदेश से भरूं और जो मैं आप एसएसओ है वो मध्य प्रदेश से भरूं, क्या ऐसा पॉसिबल है? हाँ बिल्कुल ऐसा पॉसिबल है। आप तीनों ही परीक्षाएं अलग-अलग जोन से भी भर सकते हो, लेकिन किसी एक परीक्षा के लिए एमटीएस के लिए आप एक ही राज्य से भरोगे। अगर आपने मध्य प्रदेश से भर दिया तो अब आप राजस्थान या उत्तर प्रदेश या बिहार से नहीं भर पाओगे। आप क्या करोगे, आपका एक फॉर्म एक ही राज्य से भरा जाएगा, दूसरा आपका दूसरे राज्य से हो सकता है और तीसरा आपका तीसरे राज्य से हो सकता है। ऐसा भी हो सकता है कि तीनों फॉर्म आप एक ही राज्य से भर दो, तो उसमें आपको क्या दी गई है, छूट दी गई है। अगर कोई बच्चा एक से ज्यादा आवेदन कर देता है तो जो सबसे लेटेस्ट, जो सबसे लेटेस्ट क्या होता है, आ, आपका एप्लीकेशन होता है उसी को माना जाता है, बाकी सारे क्या कर दिए जाते हैं, खारिज कर दिए जाते हैं। तो अगर आपको ये सारी चीजें हैं तो आप इसमें फॉर्म भर सकते हो। बाकी इसकी तैयारी टीम Pariksha Plus बहुत बेहतरीन तरीके से करवा रही है और इसके लिए बहुत न्यूनतम शुल्क में भी अभी बैच है। इस बैच की जो प्राइस होगी वो लगभग 1000 से लेकर 700 के बीच में होगी, मैं आपको क्लियर पहले बता दूं। बट प्रथम 100 छात्रों के लिए एक सौ निन्यानवे रुपए और जिसमें से 90 प्लस बच्चे मात्र एक से दो दिन में एडमिशन ले चुके हैं। तो आप भी इसे चूकिए मत, ये केवल उन बच्चों के लिए है जो Pariksha Plus पे बहुत ट्रस्ट करते हैं। जाहिर सी बात है, आप हम पे ट्रस्ट करोगे तभी आप ये परचेज करने का प्रयास करोगे, है ना। यहां पे अगर आप देखें तो आप कहां से कर सकते हो, आप गूगल प्ले स्टोर पे जाओगे, Pariksha Plus ऐप डाउनलोड करोगे, वहां से आप इसको परचेज कर सकते हो। ये गूगल प्ले स्टोर पे गए, यहाँ पे Pariksha Plus ऐप है, इस प्रकार का आपका लोगो है, यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से दिखेगा। इससे आप डाउनलोड कर लीजिए। अगर आप डाउनलोड किए हैं तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, आप सीधा कोर्सेस में जाएंगे। कोर्सेज में भी कहां पे जब आप ओपन करते हैं तो यहां पे ये वाला सेक्शन आपका किसका आता है, कोर्सेज का आता है। इस पे क्लिक करेंगे तो ऐसे कोर्सेस लिख के आएंगे, यहीं पे आपका ESIC का सबसे ऊपर मिल जाएगा। बाई नाउ का बटन आएगा, बाई नाउ करेंगे, ये बाई नाउ का और आपका क्या हो जाएगा, आपका ये बाई नाउ का जैसे बटन आ रहा है, क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो इस हिसाब से आपका ये क्लियर, इस हिसाब से आप इसे परचेज कर सकते हो। क्लियर, यहां तक किसी को कोई दिक्कत? तो फिर आप ESIC MTS UDC इससे जुड़ने के लिए देर मत करिए। आप हमारी वेबसाइट live dot Pariksha plus dot O R G पे भी जा सकते हो या फिर आप गूगल प्ले स्टोर से Pariksha Plus ऐप भी डाउनलोड कर सकते हो। इसके अतिरिक्त यदि आपका कोई क्वेश्चन है तो आप हमसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। नीचे हमारे नंबर चल रहे हैं, इन पे भी आप कॉल कर सकते हो ताकि आपकी मैक्सिमम मदद की जाए। जो भी क्वेश्चन पूछेंगे टीम Pariksha Plus आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से उसके उत्तर देने का प्रयास करेगी। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब और से कर लीजिएगा और जो बच्चे पहले ही कोर्स से जुड़ गए हैं उनको मैं आभार प्रकट करता हूं और जो जुड़ेंगे उनको भी मैं आभार प्रकट करता हूं कि आप Pariksha Plus पे ट्रस्ट करते हैं। फिर मिलेंगे, धन्यवाद सभी का।